नमस्कार, dwivedi ji ka kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे बैगन का भरवा। तो बैगन का भरवा बनाने के लिए यहाँ पे हमने कुछ मसाला लिया है। एक चम्मच मेथी है, दो चम्मच खड़ा धनिया है, एक चम्मच जीरा है, दो चम्मच सौंफ है और थोड़ी सी खटाई है, बाकी लहसुन है और मिर्चा है। थोड़ा सा इसमें हींग डालना है। पहले तो इन चारों चीज़ों को हम भून लेंगे, उसके बाद तो सारा चीज़ एक में मिक्स करके पीस देंगे। और पीसने के बाद इसमें थोड़ा सा हींग डालेंगे, बस एक चुटकी हल्दी पाउडर डालेंगे। लहसुन मिर्चा को नहीं भूनना है, ये चार चीज़ जो है इसे आप भून लें अच्छी तरह से। और यहाँ पे हम आम की कली लिए हैं इसमें डालने के लिए। तो इस तरह से हम भून के मसाला तैयार कर ले रहे हैं। तब तक आपको दिखा दे रहे हैं। यहाँ पे हम लिए हैं बैगन, ये देख सकते हैं आप, वाइट बैगन है। इसकी कलौंजी भरवा दोनों बहुत ही अच्छा होता है। तो चलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसका हम अच्छी तरह से धुल कर साफ करके और बीच बीच में कट लगा दिए हैं। लंबी लंबा कट चाकू से आप लगा दें और उसके बाद इसमें मसाला भरें। ध्यान से थोड़ा सा देख लें। यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाला हमने तैयार कर लिया है अच्छी तरह से। ये सारा चीज़ पीस लिया है और पीस के मिक्सर में बारीक तैयार कर लिया है। इसमें देखिए आप, थोड़ा सा हम हल्दी डाले हैं, थोड़ा थोड़ा सा हींग डाले हैं और नमक स्वाद अनुसार डाल लें, ज़्यादा कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है। अब इनको हम जो बैगन कट करके रखे हैं इसमें हम भरेंगे। तो इस तरह से आप बीच से फैला लें और इसमें जितना भर सकें उतना आप अच्छी तरह से भर लें। ये आप देख सकते हैं। इस तरह से बैगन का भरवा आप बनाएंगे तो बहुत स्वादिष्ट और सादापन लेकर बहुत अच्छा लगेगा। एक बार ट्राई ज़रूर आप करें। तो इसी तरह से हम पूरा बैगन जो है भर के तैयार कर ले रहे हैं, आप देख सकते हैं। थोड़ा सा दबाते हुए भरें इसको। और अगर मेरे चैनल पे आप पहले बार आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बगल में बेल बटन को क्लिक कर दें ताकि आने वाली सारी वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके।
और रेसिपी अच्छा लगे तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। अब इस तरह से हम बैगन में भर दे रहे हैं, इस तरह आप देख सकते हैं। चावल दाल के साथ खाइए, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। और ख़ासकर वाइट बैगन का ही आप भरवा बनाइए तो अच्छा लगता है। तो यहाँ पे हमने पूरा बैगन भर के तैयार कर लिया है। अब चलिए कढ़ाई के तरफ चलते हैं। कढ़ाई हमारी गरम है, इसमें हम सरसों का तेल डाले हैं और इसमें इसी तरह से हम बारी बारी बिछा देंगे। पूरा जो बैगन का भर के रखे हैं इसे पूरा हम बिछा देंगे अच्छी तरह से। और गैस का फ्लेम बिल्कुल धीमा होना चाहिए। बस इसी तरह से आप भी बनाएं। अब इन्हें ढक्कन लगा के धीमी आंच पे हम चार पाँच मिनट छोड़ देते हैं। अब इसके बाद आप देख सकते हैं इसे हम अच्छी तरह से पलट देंगे। नीचे का ऊपर कर देना है, ऊपर का नीचे, पलट पलट के इनको अच्छी तरह से गला लेना है। आप देख सकते हैं हम किस तरह से पलट रहे हैं। बस इसी तरह से आप सारा बैगन को पलट दें। बैगन हमारा रेडी हो गया। तो चलिए अब इन्हें हम उतार लेते हैं।